आप सभी का नमस्कार, मैं सुमित जायसवाल। आज की वीडियो में COB lights के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे और आपको मैं दिखाऊंगा 15 अलग अलग डिज़ाइंस की COB lights. इनमें एक लो रेंज से लेके हाई रेंज प्रीमियम डिज़ाइंस की COB lights भी हमने इंक्लूड की है। आप इन सभी डिज़ाइंस के मॉडल नेम, प्राइस, डायमेंशंस और स्पेसिफिकेशंस अपनी स्क्रीन पर देख पाएंगे और इन सभी लाइट्स को हम चलाकर देखेंगे। साढ़े आठ फीट की हाइट से इसे टेस्ट आउट भी करेंगे। सबसे पहले है Philips Astra Spot seven watt. COB lights की फुल फॉर्म होती है चिप ऑन बोर्ड और अक्सर ये आपके इंटीरियर्स को एनहेंस करने के उपयोग में आती है और आजकल इसे LED पैनल के रिप्लेसमेंट में जनरल लाइटिंग की तरह भी उपयोग में लिया जाने लगा है। इसका जो है बीम एंगल काफ़ी कम होता है, LED पैनल का 120 डिग्री होता है और इसका करीबन करीबन 30, 36, 20, 24 अलग अलग बीम एंगल इसका हो सकता है। इन लाइट्स का अलग अलग पॉलीकार्बोनेट लेंस, रिफ्लेक्टर्स में ये लाइट आती है, अलग अलग वाटेजेस में ये लाइट आती है और कई तरह के डिज़ाइंस में ये लाइट आती है, तो इसलिए इनका अलग अलग मॉडल्स देखना इस वीडियो में ज़रूरी हो जाता है। जैसे आप यहाँ देख सकते हो Goldmedal Orbix 30 वॉट जिसका बीम एंगल है 36 डिग्री का और 30 डिग्री तक रोटेट आप इसे कर सकते हो। Goldmedal का ये डिज़ाइन सबसे कॉमन है COBs की कैटेगरी में और आपको ज़्यादातर ब्रांड्स के अंदर ये डिज़ाइन मिल जाएगा मार्केट के अंदर। अब नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे इंडिया में काफ़ी आसानी से कम दाम में और बेहतरीन क्वालिटी में मिलने वाली एलेक्स ब्रांड की COB lights. यहाँ पर इंटरनली इस कॉपर लुक की वजह से लाइट जब बंद रहती है तो भी देखने में सुंदर लगती है और जब आप इसे ऑन करते हो तो वार्म वाइट का पूरा इफेक्ट ना आकर इसमें थोड़ा सा गोल्डन इफेक्ट ज़्यादा आता है। इस तरह की लाइट्स जिनमें COB चिप थोड़ी अंदर की तरफ लगी होती है इसे हम बोलते हैं हाफ डीप COB और हाफ डीप के साथ फुल डीप COB को आप जनरल लाइटिंग की तरह इस्तेमाल कर सकते हो क्योंकि इसमें ग्लेयर थोड़ा कम होता है। नेक्स्ट यहाँ पर है Panasonic COB light 9 watt के अंदर। ब्रांडेड COB lights लेना थोड़ा सस्ता पड़ेगा अगर आप इनबिल्ट LED ड्राइवर के साथ लेंगे, जैसा कि यहाँ पर मॉडल मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब यहाँ हम बात करेंगे Jupiter zoom COB light 10 watt में। मैं यहाँ आपको स्क्वायर में ये लाइट दिखा रहा हूँ, बट ये राउंड के अंदर भी इजीली मिल जाती है। इन लाइट्स की खास बात ये रहती है कि इनका बीम एंगल काफ़ी ज़्यादा होता है, जैसे आप देख सकते हो 45 डिग्री का। तो अगर आप अपने घर पर या फिर ऑफिस में फॉल सीलिंग करवा चुके हो तो आप ट्रैक लाइट के रिप्लेसमेंट में जूम लाइट्स को इस्तेमाल कर सकते हो। आज के टाइम पर अगर आप इंटीरियर डिज़ाइनर्स को, आर्किटेक्ट्स को अपना घर या ऑफिस डिज़ाइन करने के लिए हायर करेंगे तो हो सकता है वह आपको पूरे घर में सिर्फ COB lights या फिर LED पैनल और COB lights के कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करने को ही बोले। अब यहाँ पे काफ़ी अलग तरह की सीलिंग LED लाइट है। इस तरह की लाइट बहुत ही प्यारी लगती है देखने में और अगर आप अपनी फॉल सीलिंग पे एक लंबा ग्रुप कटवा लेंगे और उसके अंदर तीन चार इस तरह की लाइट लगाएंगे तो देखने में बहुत ही अच्छी लगेगी। इस तरह के मल्टीपल COB lights बहुत ही अच्छी लगती है। ये सिंगल के अंदर भी उपलब्ध होती है और दो से ज़्यादा भी उपलब्ध हो जाएगी मार्केट के अंदर। अगर आप नोएडा या उसके आसपास रहते हैं तो आप हमारे Pronix lighting and electrical shop को विजिट कर सकते हो COB lights को परचेज करने के लिए। गूगल मैप्स की डायरेक्शंस मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। अब नेक्स्ट यहाँ पर हम बात कर रहे हैं लेडवांस की, जो पहले ओसराम होता था। इस तरह की लाइट के अंदर भी कई तरह की COB lights लगी रहती हैं। तो यहाँ पर आपको सिंगल के अंदर भी मिल जाएगी और जैसे आप यहाँ देख सकते हो पांच COB lights के अंदर भी ये उपलब्ध है। इसी तरह की आप पंद्रह COB lights वाली लीनियर COB भी मार्केट के अंदर खरीद सकते हो। तो ये लाइट्स तो बहुत ही मॉडर्न है और आजकल काफ़ी इंटीरियर डिज़ाइनर्स इस तरह की लाइट को सजेस्ट कर रहे हैं, एडवाइस कर रहे हैं आपको लगाने के लिए। अब यहाँ पर जो एलेक्स की स्पॉटलाइट मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आपको वन वाट से लेकर 50 वाट तक आपको ये आसानी से इंडिया के अंदर मिल जाएगी। इसका प्राइस भी काफ़ी कम रहता है, क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन रहती है, इंडिपेंडेंट ड्राइवर के साथ ही आपको मिल जाएगी। यानी कि अगर आप लाइट ख़राब होती है तो आप ड्राइवर को एक बार रिप्लेस कर कर देख सकते हो, जो कि मात्र अस्सी सौ रुपये का आता है और आपकी लाइट नई जैसी हो जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर एक स्मार्ट लाइट भी हम रिव्यू करने जा रहे हैं, जो कि विप्रो ने अभी रिसेंटली निकाली है। ये एक half deep trimless COB light है विप्रो की तरफ से और आप देख सकते हो कि आप अपने स्मार्टफोन से इसका कलर टेम्परेचर आसानी से चेंज कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर मैं आपके सामने कर रहा हूँ। तो एक 2700 केल्विन टेम्परेचर से, कलर टेम्परेचर से लेकर जो कि अभी आपके सामने है 6500 केल्विन टेम्परेचर तक आप इसे कर सकते हो। ब्राइटनेस लेवल्स आप देख सकते हो कितनी आसानी से कंट्रोल कर सकते हो। तो ये मैंने आपको दिखाई विप्रो की 15 वाट की लाइट। अब यहाँ पर हम थोड़ी प्रीमियम रेंज की लाइट्स भी देख लेते हैं, जो कि जीनस ब्रांड के अंदर है। जीनस ब्रांड्स की अगर लाइट में अगर आप डील करना चाहते हो, रिटेल में बेचना चाहते हो, तो भी आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर दे दूंगा। और अगर आप इसे इंडिविजुअली पर्सनली भी खरीदना चाहते हो तो भी मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर आपको दे दूंगा। तो इस तरह की लाइट्स को टेलीस्कोपिक COB lights बोलते हैं और ये दो तरह के एंगल्स यहाँ पर क्रिएट करती है, जो कि देखने में बहुत ही अच्छा इफेक्ट देता है। जब हम COB lights की बात करते हैं तो घर के अंदर एक black then light then black then light, इस तरह का जो एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा एम्बियंस क्रिएट करती है इस तरह की लाइट्स, वो बहुत ही अच्छी लगती है। COB lights को अक्सर हम लोग एज अ वॉल वॉशिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी कि अगर आप दीवार पर कोई भी डिज़ाइन आपने लगा रखा है या फिर एक अलग तरह का पेंट करवा रखा है, कोई artefacts लगा रखे हैं, तो उसका बहुत ही अच्छा इफेक्ट आता है। यहाँ पर अब दिखा रहा हूँ एक deep COB light, beam angle सिर्फ 24 डिग्री का होता है, तो ये बहुत ही अच्छी लगती है। और नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हो पूरी ब्लैक बॉडी के अंदर भी एल्यूमिनियम बॉडी के अंदर मैं लाइट दिखा रहा हूँ। तो आपको आप देखोगे कि जब आप एक एल्यूमिनियम बॉडी की लाइट लोगे तो उसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी रहती है और थोड़ी सी महंगी ज़रूर पड़ती है। अगेन मैं यहाँ पर आपको एक जीनस की लाइट दिखा रहा हूँ।
जो देखने में बहुत ही सुंदर है। तो ये अगर बंद भी रहेगी ना तो बहुत ही सुंदर इसका इफेक्ट आएगा और लाइट का इफेक्ट भी काफ़ी डिफरेंट है दूसरी COB lights के कंपैरिजन में। तो इस तरह की लाइट्स भी आप खरीद सकते हो। मेरे को डिस्क्रिप्शन में आप एक बार मेरे नंबर पे आप कांटेक्ट करिए, व्हाट्सएप करके मुझसे पूछिए। एक बार मैं आपको एक चीज़ और समझा देता हूँ कि आपको कलर टेम्परेचर कैसे चूज़ करना है। तो अगर आप वुडन कोई भी चीज़ को हाईलाइट करने का सोच रहे हो तो आपका वार्म वाइट कलर के साथ ही आपको जाना चाहिए, क्योंकि वार्मर कलर बहुत ही अच्छा लगता है वुडन किसी भी चीज़ पे या फिर कोई भी एंटीक चीज़ पे। अगर आपका घर पर एक बहुत ही मॉडर्न लुक है, वुडन का यूज़ कम है, तो आप पूरे घर पर वार्म वाइट ना लगाकर एक नेचुरल वाइट या फिर कूल वाइट के अंदर COB का इस्तेमाल कीजिए। जनरल लाइटिंग के लिए आप डीप recessed COB का इस्तेमाल कीजिए तो बहुत ही अच्छा रहेगा। और मैं आपको एक बात और समझाना चाहूँगा यहाँ पर कि COB lights का पहले जो है सिर्फ डेकोरेशन और फोकस के लिए इस्तेमाल होता था और मोस्टली इसका इस्तेमाल कमर्शियल पर्पसेस के अंदर एक तरीके से कमर्शियल जो भी showrooms वगैरह बनते हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा उपयोग में ये लाइट्स को लिया जाता है। बट अब जो है घर के अंदर भी डाइनिंग टेबल हो गया, living room, kitchen, home theatre या फिर नेक्स्ट आपका पूजा रूम, वार्डरोब के अंदर तो बहुत ही इसका यूज़ होता है। बाथरूम के अंदर भी इसे इस्तेमाल में ले सकते हो। एक्सटीरियर में COB lights लगाओगे बहुत ही अच्छा ग्रेस आएगा, बहुत ही अच्छा घर आपका दिखेगा। तो इन सभी रीजंस की वजह से COB lights अपने घर पर आप डेफिनेटली यूज़ कीजिए और आप Ronix lighting and electrical store को भी विजिट करिए या इंडिया में कहीं पर भी है तो भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Bye and take care.